बताईए अबैदुबे जी कॉंग्रेस की सरकार्ती इंदरा गांधी जी प्रधान मंत्री थी उन्होंने मुक्तिवाहिनी के सपोर्ट के लिए भारती संसद में एलाम किया योरप से लेकर अमेरिका तक गई उनकी द्रणिक्षा शक्ती थी क्योंकि आप लोग अपने घर में अपनी मा बेहनों का बलतकार कर रहे थे क्योंकि वो बंगाली बोलते थे और आप उनको नीचा समझते थे चाहिए सच नहीं है अपैदूबे अपैदूबे जी हाँ बिल्कुल ठीक है बिल्कुल ठीक है देखिए भारत और पाकिस्तान लगभग एक दिन के अंतर से दो राश्ट बने लगभग 29 वर्शों का पाकिस्तान में संविधान पा ही नहीं ये लगातार सेना के दबाव में अपने संविधान को सस्पेंड करते रहे और आरजक्ता का माहोल जो तब था आज भी वो मोजूद है इतिहास साक्षी है कि भारत अमेरिका तक के दब तो अमेरिका उस समय महाशक्ति हुआ करता था और देश इस बात का गवाए कि जून के महिने में 1971 में अमेरिका के सिक्य लेना पड़ेगा तब उन्होंने कहा क्या है एक्षण लबानिक शाह मोजूद है को क्रस्कार इंद्राजिन उनकी तरफ विश्वरा करके कहा कि आप एक्षण के मजूद होंगे अभी संके देखिये गए पाकिस्तान चीन की शरण में भी गया दूसरे पाकिस्तान में हमें क्या अब पाकिस्तान चाहता था और आज भी अगर पाकिस्तान अपनी हरकतों से बाज नहीं आया तो हमारिया वैसे माननीता थी कि पड़ोसी बदला नहीं जाता मगर भारत ने अपना पड़ोस बदल के बता दिया और बंगलादेश का निर्मान किया पाकिस्तान को आगा करना चाहिए पिर से टुकडे टुकडे होने के लिए यह सिर्व भारत का प्रेश नहीं है आप प्रतीबंद क्यों लगाया बताई यह पूरे विश्व को क्योंकि मनी लॉंड्री और टेरर फंडिंग की वज़े से इंटरनेशनल कम्यूनिटी तक मान चुकी है कि पाकिस्तान विश्व का एक ऐसा राष्ट है जो पनागा बना ह हुआ है आतंकियों की और समूचे विश्व के लिए पाकिस्तान अब खत्रा बनते जा रहा है भारत द्रता से पाकिस्तान को जवाब देने में सक्षम है और फिर आगाह करना चाहता है